जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे और अपने तैयारी में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। एक बार फिर आप सभी को Jobteria फैमिली में बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं। जी हाँ दोस्तों, रिसेंट एग्ज़ाम जो अभी चल रही है उसी के अकॉर्डिंग पेपर वन हिंदी की अगर बात करें तो व्याकरण पोर्शन से जो है आपका फिफ्टी मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ऐसे में व्याकरण को आपको करके जाना और इस पर कमांड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो रिसेंट एग्ज़ाम जो बेस्ट मैंने ये जो है टॉपिक जो आ रहे हैं, पूछे जा रहे हैं, उसी का मैं आपको जो है यहाँ पे डिटेल जो है MCQ कराने वाला हूँ और विद डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ करूँगा। तो एक डेडिकेटेड वीडियो रहने वाली है शब्द, संधि, क्रिया और वाच्य के रिगार्डिंग। इन चार टॉपिक से मिला के आपके थर्टी मार्क्स आपका कंफर्म हो जाएगा, क्योंकि यही चार टॉपिक से कम से कम सात आठ क्वेश्चन एक एक जो है टॉपिक से पूछे जा रहे हैं। तो इस वीडियो को अगर अंत तक वॉच करते हैं इट मीन्स आप थर्टी मार्क्स को कंफर्म कर रहे हैं। तो एज अ रिवीजन के तौर पर इस वीडियो को देख सकते हैं, बहुत ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में वीडियो को कंप्लीट कर लेंगे। ये थर्टी मिनट्स का अराउंड जो है वीडियो रहने वाली है, लेकिन बहुत ही फ्रूटफुल रहेगी। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। चैनल पर दोस्तों अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस करके रखिएगा, ताकि इसी तरह के वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। So do subscribe our channel. देखिए फर्स्ट टॉपिक है आपका शब्द विचार। इस शब्द से जो है, शब्द से कम से कम जो है छः से आठ क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं, हर एक शिफ्ट में पूछे जा रहे हैं दोस्तों। तो सबसे पहले इस टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। देख सकते हैं थोड़ा थ्योरी पोर्शन मैं आपको बताऊंगा बहुत ही जो है शॉर्ट में, और उसके बाद क्वेश्चंस करेंगे। देख सकते हैं शब्द के भेद, समझ लीजिएगा यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो शब्द को जो है मुख्यतः चार आधारों में वर्गीकृत किया गया है, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर और रूपांतर के आधार पर, रूपांतरण के आधार पर। तो ये चार जो है भागों में जो है वर्गीकृत किया गया है। रचना के आधार पर अगर बात करें तो शब्द के तीन प्रकार होते हैं। ध्यान दीजिएगा, पूछ लिया जाता है कि रचना के आधार पर शब्द के कितने भेद हैं, तो आपका आंसर होना चाहिए कि इस रचना के आधार पर शब्द के तीन भेद होते हैं, रूढ़, यौगिक और यौगरूढ़। तो ये तीन भेद होते हैं। रूढ़ शब्द किसे कहते हैं? वैसे शब्द जिनका कोई भी खंड सार्थक ना हो, जो परंपरा से विशेष अर्थ प्रदान करता आता है, रूढ़ शब्द कहलाता है। इसका अर्थ क्या हुआ? सिंपल में सिंपल ही समझिए कि रूढ़ शब्द उसको कहेंगे जिसका अगर खंड कर देते हैं तो कोई सार्थक शब्द नहीं निकल के आएगा, सार्थक मीनिंग नहीं निकल के आएगा। जैसे आपका मैंने लिख दिया यहाँ पे जल, जैसे मैंने यहाँ पे लिख दिया आपका हाथी, तो इसका अगर आप खंड करेंगे जल को, तो जल का खंड करने के बाद कोई सार्थक मीनिंग आपको नहीं देगा। जैसे ज जोड़ ल जड़, जल हो जाएगा, ज जोड़ ल जल हो जाएगा, तो ज कोई सार्थक मीनिंग नहीं दे रहा है आपका। जैसे हाथी हो गया, हाथी को आप खंड कर दीजिए, तो हाथी को भी खंड कीजिएगा तो ये सार्थक मीनिंग नहीं दे देगा। तो ऐसे शब्द को रूढ़ शब्द कहते हैं, ध्यान रखिएगा। जैसे पानी, हाथी, ये रूढ़ शब्द का जो है एग्जाम्पल है, ध्यान दीजिएगा, बहुत आसान है, इसको आप पहचान लीजिएगा इजीली। फिर आता है यौगिक शब्द। यौगिक का मतलब ही होता है मेल, यानी वैसे शब्द जिसका दो खंडों, सार्थक खंडों से निर्माण हुआ हो, यानी ऐसा शब्द जो दो सार्थक खंड से निर्माण हुआ हो, मतलब इसका दो खंड अगर कर देते हैं तो दोनों खंड सार्थक मीनिंग रखेंगे। जैसे मैंने लिया विद्यालय, विद्यालय शब्द कैसे जो है ब्रेक करेंगे इसको, तो विद्या जोड़ आलय, तो विद्या एक मीनिंगफुल वर्ड है और आलय भी एक मीनिंग दे रहा है, यानी सार्थक खंड यहाँ पे जो है दो मिल रहे हैं, तो ऐसे शब्द को यौगिक शब्द कहते हैं। दूसरा एग्जाम्पल देख लिए रामायण। रामायण को अगर हम जब ब्रेक करेंगे तो राम जोड़ आय, अयन, रामायण, तो राम और अयन दोनों खंड में जो है दो, ये सब दो खंड में विभक्त हो गया और दोनों ही जो है सार्थक मीनिंग को दर्शा रहे हैं, इसलिए ये भी क्या होगा, यौगिक शब्द हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, यौगिक शब्द में क्या होगा कि वैसे शब्द जिसके दो सार्थक खंडों से निर्माण हुआ हो उसी को बोलते हैं यौगिक शब्द। योगरूढ़ क्या होता है, तो योगरूढ़ ध्यान दीजिएगा, वैसे शब्द जो यौगिक होते हैं, ये ये भी ऐसे शब्द होते हैं जो दो शब्दों के मेल से ही बनते हैं, किंतु अपने सामान्य अर्थ का त्याग कर देते हैं और एक विशेष अर्थ रखते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, जैसे एग्जाम्पल से समझिए, जैसे लंबोदर, लंबोदर शब्द जो बना है अगर देखिएगा तो इसका खंड करेंगे तो दोनों ही सार्थक शब्द निकल के आएगा, लेकिन इसका एक लंबोदर शब्द एक विशेष मीनिंग को दर्शाता है। जैसे लंबोदर भगवान श्री कृष्ण जो है सॉरी गणेश जी को कहा जाता है, तो लंबोदर एक शब्द जो है विशेष अर्थ को दर्शा रहा है गणेश। इसी तरह दिनकर, दिनकर शब्द भी क्या है, दिनकर शब्द भी एक यौगिक शब्द है। इसको अगर खंड करेंगे तो ये भी सार्थक जो है खंड में विभक्त हो जाएगा, लेकिन ये एक विशेष मीनिंग को भी अपने आप में रखता है। दिनकर को सूर्य जी को, सूर्य को, को दिनकर कहा जाता है, तो सूर्य जो है इसका विशेष जो है अर्थ को ग्रहण कर रहा है इस शब्द में, तो इसका मतलब ये आपका योगरूढ़ शब्द हो जाएगा। तो क्लियर हो गया, ध्यान रखिएगा योगरूढ़ में क्या होता है, विशेष अर्थ आपको मिलेगा। अब आ जाते हैं अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर जो है शब्द के दो भेद होते हैं, ये सब भी ध्यान रखिएगा, डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ लेता है कि अर्थ के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं, तो दो होते हैं, सार्थक और दूसरा होता है निरर्थक। सार्थक क्या होता है, तो सार्थक शब्द वो शब्द होता है जो सभी लोग समझ लेते हैं आसानी से, सही से समझ जाते हैं, यानी इस प्रकार के शब्द जिसका सही अर्थ सभी लोग समझ लेते हैं उसे सार्थक शब्द कहते हैं। जैसे पुस्तक, मेज, ये आपका सार्थक शब्द हो गए, वेरी सिंपल। लेकिन निरर्थक क्या होता है, निरर्थक शब्द वो होता है जिसका अर्थ किसी को समझ ना आए, जैसे तग, तग किसी को नहीं समझ में आएगा इसका मीनिंग क्या होता है। बल, फग, इस तरह के जो शब्द आएंगे वो निरर्थक होंगे। तो आसानी से आप इसको छांट सकते हैं। क्वेश्चन सिंपली ये पूछ लेगा कि निम्न में से कौन सा सार्थक शब्द है। तो सार्थक मतलब जो मीनिंग को दर्शाएगा, जिसकी मीनिंग होगी, जिसको सबको ही मालूम होगा जिस शब्द के बारे में। निरर्थक वो होगा जिसका अर्थ मालूम ना पड़े, पता ना चले, उसको निरर्थक शब्द। वेरी सिंपल है। उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर शब्द के पांच भेद होते हैं, ध्यान रखिएगा। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के पांच भेद होते हैं, ध्यान रखिएगा। तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और संकर। यहाँ से भी क्वेश्चंस बन रहे हैं। तत्सम शब्द क्या होते हैं, ध्यान रखिएगा। तत्सम शब्द वे शब्द होते हैं जो संस्कृत के शब्द हैं, सिर्फ आपको यही याद रखना है। तत्सम शब्द वो शब्द होते हैं जो संस्कृत के शब्द होते हैं, उसको तत्सम शब्द कहते हैं। अब तद्भव शब्द क्या होता है, तो तद्भव शब्द वैसे शब्द होते हैं जो संस्कृत के शब्दों का उच्चारण सहज बनाकर हिंदी में प्रयुक्त किए जाते हैं, उससे तद्भव शब्द कहते हैं। जैसे आपका आग हो गया, भाई हो गया, पिता हो गया, ये सब तद्भव शब्द है। लेकिन तत्सम शब्द क्या है, पुस्तक है, अग्नि है, वर्षा है, ये आपका जो है तत्सम शब्द है। आप कैसे याद रखिएगा कि संस्कृत वाले शब्द को जो है तत्सम कहते हैं या तद्भव, कंफ्यूज रहिएगा तो एक मैं आपको ट्रिक बताऊंगा। देखिए, तत्सम शब्द जब आप लिखते हैं तो इसमें सौ आ रहा है, ध्यान दीजिएगा, इसमें सौ आ रहा है, तो सौ से क्या होता है, संस्कृत। सौ से क्या हो जाता है, संस्कृत हो जाता है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं कि तत्सम शब्द में जो है संस्कृत से ही जो शब्द लिया गया है वो तत्सम है। इस तरह से आप याद रख सकते हैं। और तद्भव तो आपके हिंदी वाले शब्द आ जाएंगे। देखिए यहाँ पे जैसे कुछ उदाहरण दिए गए हैं। अग्नि, अग्नि क्या है, तत्सम शब्द है, और इसका तद्भव क्या हो जाएगा, आग हो जाएगा। अष्ट, अष्ट तत्सम है, तद्भव इसका आठ हो जाएगा। कूप, कुआं, कर्ण, कान, कोकिल, कोयल, गो, गाय, कृषि, खेती, दुग्ध, दूध, तृण, तिनका, दंत, दांत, मयूर, मोर, जिह्वा, जीभ, सर्प, सांप, लज्जा, लाज, रात्रि, रात, नव, नया। आप इजीली पहचान लीजिएगा कि तत्सम और तद्भव कौन से शब्द हैं। और सिंपल यही पूछा जा रहा है कि निम्न में से कौन से तत्सम शब्द है उसकी पहचान करें। तो तत्सम माना माने आपका संस्कृत वाले शब्द, तद्भव माने हिंदी वाले शब्द, बस ये ध्यान रखिए। देशज क्या होता है, तो देशज मतलब देसी शब्द, जो देसी बोलचाल में हमारे स्थानीय बोली में जो शब्द हम लोग प्रयोग में लाते हैं वो आपका देशज हो जाएगा। ज़्यादा इस पर आपको डेफिनेशन में नहीं जाना है। जैसे पेट हो गया, गोड़ हो गया, लोटा हो गया, डिबिया हो गया, पगड़ी हो गया, ये हम लोग देसी शब्द है। ये सब ये हम लोग स्थानीय भाषा में यूज़ करते हैं, तो ऐसे शब्द को देसी देशज शब्द बोलते हैं। विदेशज क्या होता है, तो विदेशज शब्द जो ऐसे शब्द हैं जो विदेश से लिया गया हो, एडप्ट किया गया हो। जैसे अंग्रेजी में अंग्रेजी वाले शब्द, फारसी वाले, पुर्त जो पुर्तगीज शब्द जो होते हैं, उसमें जो है हिंदी का मिश्रण आ जाता है तो विदेशी शब्द बन जाता है। जैसे फारसी वाले शब्द, जैसे आवाज़, आईना, कबूतर, चेहरा, जोश, सरकार, मुर्दा, मुफ्त, सौदागर, ये सब फारसी शब्द हैं। इसी तरह अरबी, अरबी आपके जैसे हो गया आदमी शब्द, इनाम, किताब, कर्ज, मजबूर, कीमत, फैसला, कुर्सी, किस्मत, ये सब। अंग्रेजी जैसे हो गया college, station, cycle, radio, doctor, professor, post card, machine, ये सब जो है अंग्रेजी शब्द हो गए। तो ऐसे शब्द विदेशज में आ जाएंगे, ध्यान रखिएगा। संकर क्या होते हैं, संकर शब्द क्या होते हैं? तो संकर शब्द वे शब्द होते हैं जो विदेशी भाषा के शब्द तथा हिंदी शब्दों को मिलाकर बने होते हैं। मतलब उसमें विदेशी भाषा के भी शब्द रहेगा और हिंदी भाषा के शब्द भी रहेगा और दोनों मिल जाएंगे तो संकर शब्द बन जाएगा। जैसे कि जैसे कि हम लोग बोलते हैं रेलगाड़ी। रेलगाड़ी कैसी शब्द है? रेलगाड़ी एक जो है संकर शब्द में आ जाएगा। दूसरा जैसे आपका टिकट घर, परीक्षा बोर्ड, काला बाजार, ऑपरेशन कक्ष, परीक्षा हॉल, लाठी चार्ज, ये सब जो है आपका संकर शब्द में आ जाएगा, क्योंकि इसमें हिंदी और अंग्रेजी जो है विदेशी भाषा दोनों शब्द के मेल से जो शब्द बनता है उसी को संकर कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा। देखिए रूपांतर के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तो दो भेद होते हैं, विकारी और अविकारी। विकारी शब्द क्या होते हैं? वे शब्द जो लिंग, पुरुष, वचन आदि के आधार पर रूप परिवर्तित कर लेते हैं उसको बोलते हैं विकारी शब्द। जैसे लड़का, अच्छा, वह इत्यादि, ये सब विकारी शब्द है। अविकारी शब्द क्या होते हैं? ये शब्द कभी भी अपना रूप नहीं बदलते। अविकारी शब्द ऐसे होते हैं जो अपना रूप ही नहीं बदलेगा, जैसा है वैसे ही रहेगा, कभी भी कभी भी वो चेंज नहीं होगा। जैसे आज हो गया, यहाँ हो गया, वहाँ होगा, ये कभी भी चेंज नहीं होगा, चाहे कोई भी जेंडर हो, कोई भी वचन हो, कोई भी जो है यहाँ पे जो है पुरुष हो, सबके लिए जो है ये ऐसे ही रहेंगे। तो ऐसे शब्द जो चेंज नहीं होते हैं, बदलते नहीं हैं, उसी को बोलते हैं अविकारी शब्द। तो ध्यान रखिएगा। चलिए अब इस पे क्वेश्चंस कर लेते हैं। देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द योगरूढ़ है? योगरूढ़ शब्द, इसकी पहचान करनी है आपको। तो योगरूढ़ शब्द विद्यालय है, लंबोदर है, स्वर्ण है या नीतिमान है, बताइए। तो योगरूढ़ में हम क्या बताएं आपको कि योगरूढ़ ऐसा शब्द होता है जो आपका एक सार्थक मीनिंग रखता है, एक विशेष अर्थ रखता है। तो देखिए विद्यालय, लंबोदर, स्वर्ण और नीतिमान। तो लंबोदर शब्द आपका योगरूढ़ हो जाएगा, क्योंकि लंबोदर शब्द का एक सार्थक खंड होगा और ये एक विशेष मीनिंग को भी रख रहा है। लंबोदर किन्हों कहा जाता है? लंबोदर गणेश जी को कहा जाता है, इसलिए आपका विशेष अर्थ लग रहा है, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द है? इसमें तत्सम चुनना है। तत्सम स आ रहा है, मतलब संस्कृत वाले शब्द कौन सा है? तो प्रस्ताव, खेत, ऊंचा, दूसरा, इसमें से कौन सा संस्कृत वाले शब्द है? तो आपका जो प्रस्ताव है ये आपका जो है तत्सम हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा रूढ़ शब्द का उदाहरण है? रूढ़ शब्द आपको पहचानना है। तो इसमें से रूढ़ शब्द बताइए, लंबोदर, जल, जलाशय और दिनकर।
तो रूढ़ शब्द यहाँ पे आपको पूछा गया है, यानी इसका अगर खंड कीजिएगा तो कोई सार्थक मीनिंग नहीं डालेगा। तो देखिए इसका खंड करेंगे तो सार्थक मीनिंग है, विशेष मीनिंग रखता है। जलाशय में भी विशेष मीनिंग रहेगा, दिनकर में भी दिन जोड़कर दोनों का मीनिंग है, लेकिन जल को अगर खंड कीजिएगा तो इसका कोई विशेष मीनिंग नहीं रखेगा, यानी ये रूढ़ शब्द हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। धर्मशाला रचना के आधार पर किस शब्द भेद में आता है? तो धर्मशाला जो है आपका किस भेद में आ जाएगा? तो ये एक यौगिक शब्द है, धर्म जोड़शाला, धर्मशाला, तो ये एक यौगिक शब्द है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द देशज नहीं है? नहीं है, देशज नहीं है। तो बताइए इसमें से कौन सा शब्द जो है देशज नहीं है? तो पुष्कर जो है आपका देशज नहीं होगा। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा देशज है? अब देशज कौन सा है? यानी देसी शब्द, स्थानीय भाषा में बोले जाने वाले शब्द। तो फटाफट ये शब्द जो है आपका देशज हो जाएगा। निम्न शब्दों में से योगरूढ़ शब्द कौन सा है? योगरूढ़ मतलब विशेष अर्थ को रखने वाला शब्द। तो इसमें से देखिए चक्रपाणी जो है आपका एक विशेष अर्थ को दर्शा रहा है, यानी यही ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। आदमी कैसा शब्द है? आदमी शब्द जो है देखिएगा तो ये विदेशी भाषा से लिया गया शब्द है, यानी ये फारसी का शब्द है, तो इसको हम लोग बोलते हैं विदेशी, यानी विदेशज। निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्सम शब्द है? इसमें से तत्सम शब्द पहचानना है। तत्सम सौ आ रहा है मतलब संस्कृत वाले शब्द, इसमें से कौन से हैं? तो पहचानिए आपका चंद्रमा जो है यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से एक तद्भव शब्द है, तद्भव मतलब हिंदी वाले शब्द, तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा देख सकते हैं, अग्नि, अग्नि तो आपका तत्सम हो जाएगा, आदमी, स्टेशन, आम। तो इसमें से बताइए कौन सा होगा? तो आम जो हो जाएगा आपका तद्भव शब्द में आ जाएगा। निम्न में से कौन सा संकर शब्द है? तो संकर शब्द का मतलब होता है कि जो विदेशी विदेशी शब्द हो और साथ में हिंदी का भी उसमें जो है मेल से बना हुआ हो, तो उसको संकर कहते हैं। तो जैसे रेलगाड़ी शब्द जो हो गया ये आपका संकर में आ जाएगा, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देख सकते हैं, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द तत्सम है? तत्सम शब्द की पहचान करना है, मतलब संस्कृत वाले शब्द, पुत, बच्चा, नोन या पाषाण। तो बताइए इसमें से कौन सा करेक्ट होगा? तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, पाषाण हो जाएगा। रिक्शा किस भाषा का शब्द है जो हिंदी में प्रचलित है? तो रिक्शा जो है आपका जो है ये जापानी भाषा का शब्द है, ध्यान रखिएगा जापानी भाषा का शब्द है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। रात्रि का तद्भव रूप क्या होगा? तो रात्रि जो है आपका तत्सम जो है शब्द है, इसका तद्भव क्या हो जाएगा? तो रात हो जाएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। कपूर शब्द है, कपूर कैसा शब्द है? तो कपूर जो है आपका तद्भव शब्द है, ध्यान रखिएगा। ठंडा शब्द है, ठंडा कैसा शब्द है? तो ठंडा जो है आपका देशज शब्द है, देसी शब्द है।
फिर आपको यहाँ चुनाव करना है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द नहीं है? तो जो नहीं है यानी संस्कृत वाले शब्द जो नहीं है, पुष्कर, चक्षु, प्रहार और पत्थर। तो इसमें से आपका जो है पत्थर जो है तत्सम शब्द में ही नहीं आता, ये तद्भव में आ जाएगा। सिंह कैसा शब्द है? तो सिंह जो है आपका तद्भव शब्द है। अनुकूलन शब्द है, अनुकूलन शब्द कैसा है? अनुकूलन जो है आपका कैसा शब्द है? तो ये है आपका तत्सम शब्द। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द यौगिक है? इसमें से कौन सा यौगिक है? तो ध्यान से देखें कौन सा यौगिक होगा, तो पाठशाला आपका यौगिक होगा, तो ध्यान दीजिएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। योगदान कैसा शब्द है? तो योगदान कैसा शब्द है? योगदान आपका एक यौगिक शब्द है। निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव है? तो हिंदी वाले शब्द कौन सा है? तो देखिए गृह, अग्नि, क्षीर, तो ये और घर, तो घर आपका जो है तद्भव हो जाएगा, बाकी सब तत्सम हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट टॉपिक, ये क्रिया वाले शब्द यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, मतलब क्रिया के प्रश्न आपके यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अब ये क्रिया टॉपिक से क्वेश्चन है, देखिएगा, ध्यान दीजिए। फर्स्ट क्वेश्चन, चलिए मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ, वेट अ मोमेंट। यस, देख सकते हैं, वह घर पहुँच गया, इस वाक्य में पहुँच गया निम्नलिखित में से किस क्रिया का उदाहरण है? तो वह घर पहुँच गया किस तरह का क्रिया है? प्रेरणार्थक क्रिया है, द्विकर्मक क्रिया है, संयुक्त क्रिया है या पूर्वकालीन क्रिया है? बताइए कौन सा क्रिया है। तो ये अगर देखिएगा तो द्विकर्मक क्रिया है, इसमें जो है दो कर्म दिखाया गया है, यानी आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हंसना कैसी क्रिया है? हंसना जो है आपकी कैसी क्रिया है? सकर्मक क्रिया है, अकर्मक क्रिया है, संयुक्त क्रिया है या प्रेरणार्थक क्रिया है? तो हंसना एक अकर्मक क्रिया है। कैसी क्रिया है? अकर्मक क्रिया है, ध्यान रखिएगा। गाड़ी चलने लगी, इस वाक्य की क्रिया का रूप बताइए। तो इस वाक्य में क्रिया का जो रूप है वो आपका द्विकर्मक क्रिया है। गाड़ी चलने लगी, चलने लगी, द्विकर्म, तो यहाँ पे ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी सकर्मक क्रिया है? तो सकर्मक क्रिया कौन सी है? आना, जाना, लेना, मरना, इसमें से तो आपका जो है ये जाना जो है आपका सकर्मक क्रिया हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अकर्मक क्रिया है? खाना, पीना, उठना, आना, तो इसमें से जो है आपका आना जो है आपका अकर्मक क्रिया में आ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन प्रेरणार्थक क्रिया नहीं है? प्रेरणार्थक क्रिया इसमें से कौन से नहीं है? रहना, भेजना, चुभोना, रखना, तो रहना जो है आपका प्रेरणार्थक क्रिया में नहीं आएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। वह इधर उधर देख रहा है, इस वाक्य में इधर उधर शब्द कौन सी क्रिया है? तो इधर उधर जब इस तरह का रहेगा और योजक चिन्ह यहाँ पे लगा रहेगा तो ये तो आपका ये हो जाता है दोस्तों स्थानवाचक, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। अर्थ की दृष्टि से क्रिया विशेषण के कितने भेद होते हैं? तो अर्थ की दृष्टि से क्रिया विशेषण के दो भेद होते हैं, ध्यान रखिएगा।
निम्नलिखित में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग मिलता है? तो इसमें से कौन से वाक्य में क्रिया विशेषण का जो है प्रयोग मिल रहा है? राम ना पढ़ता है ना खेलता है, यदि वह आएगा तो मैं जाऊंगा, एक धनी है तो दूसरा गरीब, उमा बहुत पढ़ती है। तो क्रिया विशेषण पूछेगा तो क्रिया की विशेषता बता रहा है कौन सा? ऑप्शन ए बता रहा है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। तुम खा रहे हो वाक्य में सहायक क्रिया है, तो इसमें से कौन सी सहायक क्रिया है इस वाक्य में? तो जो है हो, हो जो है सहायता कर रहा है, हेल्प कर रहा है, ऑप्शन ए जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। वह खाना खाकर सो गया, वह खाना खाकर सो गया शब्द में जो है कौन सी क्रिया है? तो ये पूर्वकालीन क्रिया है, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। मुख्य क्रिया के अर्थ को स्पष्ट करने वाली क्रिया होती है, तो उसको क्या कहते हैं? मुख्य क्रिया के अर्थ को स्पष्ट करने वाली क्रिया को कहा जाता है आपका सहायक क्रिया। जब क्रिया का प्रधान कर्ता होता है तो कौन सा वाच्य होता है? जब क्रिया का प्रधान कर्ता होता है तो कौन सा वाच्य होता है? ध्यान दीजिएगा, तो उसी को बोलते हैं कृतिवाच्य। यानी जिस वाक्य में कर्म की जो है कर्ता की प्रधानता होती है उसे कृतवाच्य बोलते हैं, और जिस शब्द में कर्म की प्रधानता होती है उसे कर्मवाच्य बोला जाता है। राम खाना खाता है, इस वाक्य में कौन सा वाच्य प्रयुक्त है? देखिए वाच्य इसमें से पूछ लिया है, तो राम खाना खाता है इस वाक्य में वाच्य कौन सा प्रयुक्त हुआ है? तो यहाँ पे अगर देखिएगा तो आपका कर्म जो है इसमें कर्मवाच्य प्रयुक्त हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, राधा ने गाना नहीं गाया, इस वाक्य में कौन सा वाच्य है? तो राधा ने गाना नहीं गाया इसमें कौन सा वाच्य है? तो इसमें भाव को दिखा रहा है, भाववाच्य है, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। वहाँ वर्षा हुई होगी, इस वाक्य में कौन सा काल प्रकट होता है? तो इस वाक्य में जो है आपका संभाव काल जो है प्रकट होता है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? तो देखिए कौन से वाक्य में जो है क्रिया वर्तमान काल में है, तो यहाँ पे देखिएगा उसने फल खा लिए थे, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, अचानक बिजली कौंध उठी, कल वो आने वाले थे। तो मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, ये जो है आपके वर्तमान काल को दर्शा रहा है क्रिया, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। राम द्वारा पढ़ाया जा रहा है, इस वाक्य में कौन सा वाच्य है? तो द्वारा लग गया तो इसका मतलब आपका जो हो जाएगा यहाँ पे भाववाच्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भाववाच्य, ध्यान रखिएगा, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। जहाँ आज तुम हो वहाँ कल मैं था, वाक्य में किस प्रकार का क्रिया विशेषण है? तो इसमें किस प्रकार का क्रिया विशेषण है? तो देखिएगा तो संयोजक क्रिया विशेषण है, संयोजक क्रिया विशेषण।
नेक्स्ट, वह रात दिन पढ़ता रहता है, इस वाक्य में किस प्रकार की क्रिया विशेषण यूज हुआ है? तो वह रात दिन पढ़ता रहता है, तो बात करें तो ये संयुक्त क्रिया विशेषण है। कैसे है? संयुक्त रूप से क्रिया विशेषण का प्रयोग हुआ है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तुम अपना हिसाब थोड़ा थोड़ा कर चुक चुकता कर लो, इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेषण है? तो इस वाक्य में जो अगर बात करें तो परिणामवाचक क्रिया विशेषण है, ध्यान दीजिएगा। तुम अपना हिसाब थोड़ा थोड़ा कर चुकता कर लो, यानी ये परिणामवाचक क्रिया विशेषण में आ जाएगा। निम्न में से कौन सा अविकारी है? यानी अविकारी शब्द आपको पहचानना है, तो अविकारी शब्द इसमें देखिएगा तो अव्यय, क्रिया विशेषण और विशेषण, तो ये अव्यय और क्रिया विशेषण को ही अविकारी शब्द कहा इसमें शामिल रख किया जाता है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? तो जो गलत है उसकी पहचान करनी है, तो सही नहीं है आपका होगा अव्यय और क्रिया विशेषण में कोई अंतर नहीं होता, यही बात गलत है, जरूर होता है। ऑप्शन एक जो है आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह लाचार है क्योंकि वह विकलांग है, इस वाक्य में कौन सा अव्यय है? तो इसमें अगर देखिएगा तो अव्यय आपका आ जाएगा करण वाचन अव्यय होगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं है? क्रिया विशेषण इसमें से कोई में प्रयोग नहीं हुआ है, तो ध्यान दीजिएगा वह कपड़े साफ धोता है, इसमें तो है, वह धीरे धीरे पढ़ता है, इसमें भी है, आम मीठा है, यहाँ पे क्रिया विशेषण यूज नहीं हुआ है, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। जिस शब्द से क्रिया के होने का समय निर्धारित हो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है काल। निम्न में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण अशुद्ध प्रयोग हुआ है? तो अशुद्ध रूप से गलत प्रयोग हुआ है इसमें से, तो चुनाव करना है आपको। वह मन से पढ़ता है, वह चुपचाप से चला गया, तब तक बात कुछ और थी और यह पुस्तक उसने कही नहीं। तो यहाँ क्रिया विशेषण का शुद्ध प्रयोग नहीं हुआ है, तो वह है वह चुपचाप से चला गया, ये गलत हो जाएगा, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं संधि चैप्टर से। देखिए संधि चैप्टर, संधि, अब हम लोग संधि के क्वेश्चंस देखने वाले हैं। बता दें कि अब वर्णों के आधार पर संधि के तीन प्रकार होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ये आपको मालूम ही होगा। स्वर संधि यानी दो स्वरों को मिलने से जो विकार या रूप परिवर्तन होता है उसी को स्वर संधि कहते हैं। और स्वर संधि के भी पांच प्रकार होते हैं, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि जो है, फिर आता है वृद्धि स्वर संधि जो आता है, यन जो है संधि आता है और अयादि संधि आता है। इस बात को भी ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन करते हैं, इसी से हम सारी चीज़ को कवर कर लेंगे। देख सकते हैं सूर्योदय का संधि विच्छेद क्या होगा? तो सूर्योदय, सूर्योदय का आपका संधि विच्छेद इसमें से कौन सा एक्यूरेट है बताइए। तो आपका इसमें बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सूर्य जोड़ उदय, सूर्य जोड़ उदय सूर्योदय, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। व्यर्थ का संधि विच्छेद क्या है? तो व्यर्थ का संधि विच्छेद है वी जोड़ अर्थ, व्यर्थ, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
अंतर्गत का संधि विच्छेद क्या है? तो अंतर्गत का संधि विच्छेद इसमें से बताइए कौन सा है? तो अंतर्गत का संधि विच्छेद अंत जोड़गत अंतर्गत, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नारायण का संधि विच्छेद क्या है? तो नारायण का संधि विच्छेद है आपका नार जोड़ अयन, नारायण, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नायक का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो नायक का इसमें अगर संधि विच्छेद पूछ लिया जाए तो ने जोड़ अक नायक, आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साष्टांग का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका संधि विच्छेद स जोड़ अष्ट जोड़ अंग, षष्टांग, तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नमस्कार में कौन सा संधि विच्छेद सही है बताइए। तो नमस्कार में निम्न में से कौन सी संधि है? तो नमस्कार में जो है आपका विसर्ग संधि है, ध्यान रखिएगा विसर्ग संधि। अधपि में निम्न में से कौन सी संधि है? तो इसमें से जो है आपका यन स्वर संधि है। कौन सी संधि है? यन स्वर संधि है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है वेदरसी में कौन सी संधि है? तो वेदरसी में जो है आपकी संधि की बात करें तो ये गुण स्वर संधि है। कैसी संधि है? गुण स्वर संधि है। लघुर्मी में कौन सी संधि है? लघुर्मी में कौन सी संधि है? तो इसमें जो है संधि आपकी है दीर्घ स्वर संधि है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। वार्तालाप का सही संधि विच्छेद क्या है? तो वार्तालाप का सही संधि विच्छेद आपका हो जाएगा वार्ता जोड़ आलाप, वार्तालाप, ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा। हितैषी का सही संधि विच्छेद क्या है? तो हितैषी का सही संधि विच्छेद होगा हित जोड़ एसी, हितैषी, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। पूर्ण जन्म का सही संधि विच्छेद क्या है? तो पूर्ण जन्म का जो है सही संधि विच्छेद की बात करें तो पुनः जोड़ जन्म, पुनः पूर्ण जन्म, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। निर्नम, निर्मल का सही संधि विच्छेद क्या है? तो इसका संधि विच्छेद होगा नी जोड़ मल, निर्मल। मुनीस में कौन सी संधि है? तो मुनीस में कौन सी संधि है? तो मुनीस में जो है आपका दीर्घ स्वर संधि है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देवी जोड़ ऐश्वर्य किसका संधि विच्छेद है? तो ये आपका है देवर्ष्य, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए यहाँ पे है आपका भो जोड़ उक किसका संधि विच्छेद है? तो इसमें अगर देखिएगा तो ये आपका भावुक का संधि विच्छेद हो जाता है, भो जोड़ उक, भावुक। वाक जोड़ मय किस शब्द का संधि विच्छेद है? तो ये आपका है वाडमय, वाडमय, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। विद्याभंस, देखिए विद्या, विद्याभयांश का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो इसका जो है संधि विच्छेद होगा विद्या जोड़ अभ्यांश, ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। पित्रादेश का संधि विच्छेद क्या है? पित्रादेश, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन ध्यान से देखें, पित्रादेश का सही संधि विच्छेद चुनाव करना है आपको। तो यहाँ पे पितृ जोड़ आदेश, पित्रादेश, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। संधि के मुख्य भेद हैं, तो संधि के मुख्य कितने भेद हैं? तो संधि के मुख्य जो है आपके तीन भेद हैं।
नेक्स्ट, दो स्वरों के योग से बनने वाले शब्द किस संधि के अंतर्गत आते हैं? तो इसी को बोला जाता है आपका स्वर संधि। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से कौन स्वर संधि का भेद नहीं है? तो इसमें से कौन सा स्वर संधि का भेद नहीं है? तो आपका ये विसर्ग संधि जो है। नेक्स्ट है, किस संधि में स्वरों का परिवर्तन य, र, ल, व में होता है? तो ये आपका होता है यन संधि में, इसी को यन संधि बोलते हैं। सजातीय लघु तथा दीर्घ स्वरों को मिलाकर दीर्घ होने का लक्षण किस संधि में होता है? तो ये आपका होता है दीर्घ संधि में, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। विसर्ग संधि में किसका मेल होता है? तो विसर्ग संधि में जो है आपका मेल होता है विसर्ग के साथ स्वर और व्यंजन का, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से कौन सा संधि विच्छेद व्यंजन संधि में नहीं आता? तो ये आपका आता है किसमें नहीं आता? पो जड़ अन में, डी ऑप्शन करेक्ट होगा। प्रत्येक में कौन सी संधि है? तो प्रत्येक शब्द में जो है कौन सी संधि है? तो आपका यन संधि है, ध्यान रखिएगा। निम्न में से किस में व्यंजन संधि नहीं है? यानी व्यंजन संधि जिसमें नहीं है उसका चुनाव करना है। तो दिग्गज इसमें तो व्यंजन संधि है, निर्विकार ये इसमें नहीं है, ऑप्शन बी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विसर्ग संधि नहीं है? इसमें से विसर्ग संधि कौन सा नहीं है बताइए। तो आपका नी जोड़ कपट, इसमें तो विसर्ग संधि है। पद जोड़ उन्नति इसमें नहीं है, यानी आपका बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। पवन का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो पवन का सही संधि विच्छेद हो जाएगा पो जड़ अन, पवन। ध्यान रखिएगा, पो जड़ जोड़ अन मिल के पवन बनता है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। इत्यादि का सही संधि विच्छेद क्या होगा? तो इत्यादि का सही संधि विच्छेद इति जोड़ आदि, इत्यादि, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। यशोगान का सही संधि विच्छेद क्या है? ध्यान दीजिए, यशो ज्ञान पूछ लिया है, तो यहाँ पे जो है यश जोड़ गान मिलके यशोगान बन जाएगा। यशोदा का सही संधि विच्छेद का चुनाव करना है। यशोदा शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका सही संधि विच्छेद होगा यश जोड़दा, यशोदा। निम्नलिखित में से किस शब्द में विसर्ग संधि नहीं है? तो विसर्ग संधि इसमें से किसमें नहीं है? तो निस्तांत में जो है विसर्ग संधि नहीं है। महोदय का उचित संधि विच्छेद है, तो महोदय का उचित संधि विच्छेद है महाजोड़ उदय, महोदय, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। महोस महोषधम, ध्यान रखिए, महोषधम में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है, वृद्धि संधि है, गुण संधि है या फिर आयादि संधि है? तो इसमें जो है वृद्धि संधि है। निश्चल, निश्चल में कौन सी संधि है? तो निश्चल में जो है आपके विसर्ग संधि है, option B correct, A correct हो जाएगा। नेक्स्ट है, विपजल, है ना, विपजल शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। तो विपजल शब्द का सही संधि विच्छेद अगर यहाँ पे देखिएगा तो विपत जोड़ जल, विपजल। कपिस का सही संधि विच्छेद देखिए, कपिस में कौन सी संधि है ये पूछा है, तो कपिस में जो है दीर्घ संधि है। कैसी संधि है? दीर्घ संधि है। निम्न में से नयन का सही संधि विच्छेद कीजिए। तो नयन का सही संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? ने जोड़ अन, नयन, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो I hope कि वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह के वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, thanks for watching.